दोस्तों यहाँ पे दिया गया है एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर चार है तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बटे एक्स स्क्वायर का मान ज्ञात करो। हमें कुछ नहीं करना है, जल्दी से यहाँ पे ट्रिक को यहाँ पे लगाना है। दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, चार का स्क्वायर करना है, ठीक है। चार का स्क्वायर, स्क्वायर क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर की बात हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे हम लगाएंगे चिन्ह, और वो चिन्ह कौन सा लगाएंगे, देखो यहाँ पर प्लस दिया गया है, यहाँ पर प्लस है, तो हम क्या लगाएंगे, यहाँ पर लगाएंगे माइनस। चलो इससे पहले हम आपको सुनाते हैं कुछ कॉन्सेप्ट। दोस्तों जब भी इस तरह से दिया होगा ना प्लस प्लस दोनों जगह, तो यहाँ पे लगाएंगे माइनस, यहाँ पे माइनस लगाएंगे, ठीक है। अगर पहले वाले पे माइनस दिया है, दूसरे वाले प्लस दिया है, तो क्या लगाएंगे, प्लस। कुल मिला के आपको देख लो एक शॉर्टकट ट्रिक, अगर प्लस प्लस है तो यहाँ पे सिर्फ माइनस लगाओगे, बाकी जित कुछ भी आएगा आप सिर्फ प्लस ही लगाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे। इसके बाद क्या करना है, हमें आ, दो क्या कर देना है, घटा देना है। तो कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह, और दो घटा देंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, चौदह, ठीक है। तो ये फाइनल इसका आंसर होगा। चलिए देखते हैं next, next friends, x minus एक बटे एक्स बराबर चार है तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बटे एक्स स्क्वायर का मान ज्ञात करो। देखो यहाँ पे माइनस है, यहाँ पर प्लस है, ठीक है। तो हमने बताया था माइनस प्लस आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस। सिर्फ आपको क्या याद करना है, अगर प्लस प्लस आ रहा है तो सिर्फ माइनस होगा, एक ही कंडीशन में सिर्फ माइनस होता है, बाकी सभी कंडीशन में प्लस होता है, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, चार का स्क्वायर करना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या कर देना है, प्लस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे माइनस दिया गया, यहाँ पे प्लस दिया गया है। क्या कर देना है, ऐड टू ऐड कर देना है। कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, और इसमें टू ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, सोलह दो अट्ठारह। सो फ्रेंड इसका फाइनल आंसर हो जाएगा अट्ठारह। चलिए देखते हैं अगला, यहाँ पे है ऑप्शन है एक्स माइनस एक बटे एक्स बराबर तीन है तो x square plus x square minus एक बटे एक्स स्क्वायर का मान ज्ञात करो। देखो यहाँ पे माइनस दिया गया है, यहाँ पे माइनस दिया गया है, हमने कंडीशन चेंज करके क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है आप, आपको समझाने के लिए। तो हम करेंगे क्या, यहाँ पे तीन का स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है। स्क्वायर इसलिए लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस यहाँ पे दिया गया है, माइनस यहाँ पे दिया गया है, देखो माइनस यहाँ पे भी है, माइनस यहाँ पे भी है, ठीक है। तो क्या करेंगे, प्लस, तो यहाँ पे हम ले लेंगे प्लस और यहाँ पे हम टू ऐड कर देंगे, ठीक है। हो जाएगा तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह। तो दोस्तों ये फाइनल ग्यारह आंसर इसका हो गया। अब अगला सवाल है दोस्तों, यहाँ पर कंडीशन चेंज कर दिया हमने, x plus एक बटे एक्स बराबर पाँच है हो तो एक्स क्यूब प्लस एक बटे एक्स क्यूब का मान ज्ञात करो, ठीक है। अभी तक हम स्क्वायर की बात कर रहे थे, अभी हम क्यूब की बात करेंगे। देखो यहाँ पर यहाँ प्लस दिया गया है, यहाँ भी प्लस है, ठीक है, तो हम माइनस लेंगे हम करेंगे क्या, यहाँ पे पाँच का क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे। क्यूब क्यों करेंगे, क्योंकि हम यहाँ क्यूब की बात कर रहे हैं, ठीक है, ऑप्शन में दिया गया है क्यूब। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे माइनस प्लस की बात करेंगे, प्लस दिया है यहाँ पर, यहाँ पे प्लस दिया गया है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम ले लेंगे माइनस। इसके बाद क्या करेंगे, इसका जो घात होता है ना एक्स क्यूब, तीन का गुणा करेंगे पाँच में, तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है, यहाँ माइनस पंद्रह कर देंगे, बस और कुछ नहीं करना है। पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, ठीक है, पच पच्चे पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, और माइनस कितना कर देंगे पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, घटा देंगे, पाँच में से पाँच निकाल देंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, और दो में से एक निकाल देंगे, यहाँ पे एक हो जाएगा, और यहाँ पे एक हो जाएगा, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर दोस्तों एक सौ दस आएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है ये सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह के दोस्तों Short trick वाले वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।